भविष्य के सभी अध्यापक साथियों का सरकारी अध्यापक चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, एक नई सीरीज हम चला रहे हैं नई शिक्षा नीति को लेकर के। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि आप एक टीचर बनने वाले हो या फिर कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की अगर आप तैयारी कर रहे हो तो भर भर के आपके जो प्रश्न हैं, करंट अफेयर के सारे प्रश्न आपके नई शिक्षा नीति से पूछे जाएंगे। इसके अलावा अगर आप एक टीचर हो तो हर जगह आपसे नई शिक्षा नीति के बारे में पूछा जाएगा, किस तरह से चीज़ें काम कर रही हैं, किस तरह से चीज़ें बदली हैं, सारी चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी। आज की इस वीडियो में सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक जो नई शिक्षा नीति का है वो है ten plus two system, academic merit वाला जो सिस्टम है उसके बारे में मैं डिस्कस करूंगा। इसको पूरी तरह से खत्म कर दिया गया है, इसको पूरा चेंजेस कर दिया गया है। पहले ये 12 साल का होता था, अब टोटल ये 15 साल का कर दिया गया है। तो इसके बारे में विस्तार से चर्चा करूंगा। इसके अलावा ग्रेजुएशन के बारे में थोड़ी सी चीजें आपको बताऊंगा कि पहले क्या होता था कि एक वर्ष का आपने ग्रेजुएशन किया और बाई चांस अगर आपने छोड़ दिया तो आपको ना कोई डिग्री मिलती थी ना कुछ मिलता था। अभी इसमें कई सारे चेंजेस करे गए हैं, आपको डिप्लोमा दिया जाएगा, आपको सर्टिफिकेट दिया जाएगा, पूरा 3 साल का कर लेते हो तो आपको इसकी डिग्री भी दी जाएगी। तो चलिए उसके बारे में चर्चा करेंगे। और किसी भी टीचिंग एग्जाम्स की अगर आप तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो CTET हो, UPTET हो, SuperTET हो, एमपी टेट हो, कोई भी टीचिंग एग्जाम हो, तो इस चैनल को SCBRIBE कर लेना। इसके बराबर में जो बेल आइकॉन बन के आएगा उसको ऑल नोटिफिकेशन पर सेट कर लेना। इसके अलावा वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए, हैंड रिटन नोट्स के लिए आप Telegram को ज्वाइन कर लें, लिंक दिया है नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। तो चलिए शुरुआत करते हैं। यहां पर मैंने थोड़ा सा स्ट्रक्चर आपके लिए बनाया है, इससे आपको बड़ी ही आसानी से समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों ये आप देख रहे हैं, ये ओल्ड एकेडमिक है। पहले क्या होता था कि 2 वर्ष जो 17-18 साल के जो बालक होते थे वो 2 वर्ष का क्या होता था, टेन प्लस बारह यानी कि ट्वेल्थ करते थे, यानी कि पहले इलेवेंथ और फिर ट्वेल्थ, ठीक है। इससे पहले 10 साल तक पढ़ते थे 6 से सोलह वर्ष के बालक, ठीक है। और जो पहले ये था कि 6 से 14 वर्ष के बालकों के लिए राइट टू एजुकेशन था, लेकिन इसमें प्रॉब्लम ये थी कि 6 से 14 वर्ष के बालकों के लिए राइट टू एजुकेशन हो गया, शिक्षा का अधिकार कर दिया, लेकिन जो बालक टेंथ में आ रहा है, जो बालक नाइन्थ में आ रहा है, इलेवेंथ में पढ़ रहा है, ट्वेल्थ में पढ़ रहा है, उसके लिए क्या? या फिर पहले एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह थी कि 6 से 14 वर्ष के बालकों के लिए तो शिक्षा का अधिकार है, लेकिन 6 से पहले वर्ष का जो बालक है, जैसे 5 वर्ष का बालक है, उसके लिए क्या? तो वो सारी चीजें चेंज कर दी गई हैं। ये आप देख रहे हैं ओल्ड एकेडमिक मेरिट वाला सिस्टम है जिसमें टेन प्लस टू था। अभी जो न्यू बनाया गया है वो ये बनाया गया है 5। आपसे कई जगह ये प्रश्न पूछा जाएगा, five plus three plus three plus four academic system क्या है, तो ये आपको पता होना चाहिए। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले यहां पर, यहां पर सबसे पहले ये समझ लीजिए, एक प्री स्कूल जो आंगनवाड़ी केंद्र है वो एकेडमिक में जोड़े गए हैं। पहले क्या था, एकेडमिक से ये बाहर थे, अभी एकेडमिक में इनको जोड़ दिया गया है। अच्छा, एकेडमिक के साथ साथ इसमें क्लास 1 और क्लास 2 को भी जोड़ दिया गया है, ठीक है। तो प्री स्कूल यानी कि आंगनवाड़ी, क्लास 1 और 2, इसका एक अलग से स्लॉट बनाया गया है। ये 5 वर्ष की शिक्षा होगी। सरकार ये बोल रही है कि इस शिक्षा को हम 5 वर्ष का करेंगे और 3 से 8 वर्ष के बालक इसमें पढ़ेंगे।
ठीक है, पहले क्या है, इसमें क्या है, जो छह से या पांच वर्ष से बालक पढ़ते थे तो एक वर्ष से लेकर पांच वर्ष तक होता था ये। ठीक है, क्लास वन टू क्लास फाइव के लिए होता था प्राइमरी, लेकिन अभी क्या है, पांच साल का कर दिया है टोटल, जिसमें प्री स्कूल जोड़ दिया गया है। इसके अलावा क्लास वन और टू, अच्छा इसको बोलते हैं फाउंडेशनल कोर्स, इसको नाम दिया गया है सरकार के द्वारा फाउंडेशनल कोर्स। देखिए ये जो नई शिक्षा नीति है का जो उसका जो ड्राफ्ट है करीब 700 से 800 पेज का है, काफी काफी सारे पेजेस हैं। 70 पेज का उन्होंने पूरा वो बनाया है कि उसमें मतलब ऊपर ऊपर से चीजें रखी हैं कि 70 पेज का आप पढ़ोगे उसके बाद ही उसमें ठीक है आपको ऊपर ऊपर से चीजें पता लग जाएंगी। तो यहाँ पर मैं आपके लिए बताता जाऊंगा, आप वीडियो के नीचे कमेंट्स करना, पूरा जो ड्राफ्ट है उसको भी मैं आपको समझा दूंगा, क्योंकि आपके क्या है, कोई भी अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की परीक्षा दोगे, चाहे वो रेलवे की देंगे आप, एसएससी की, बैंकिंग की, CTET या फिर टेट, कोई भी हो, अगर करंट अफेयर से प्रश्न पूछा गया तो इससे प्रश्न नई शिक्षा नीति से जरूर पूछा जाएगा। ठीक है, तो आपको याद रखना है। ठीक है, चलिए पहले जो स्टेज रखी गई है वो फाउंडेशनल कोर्स की है। दूसरी जो स्टेज है वो प्रिपरेटरी रखी गई है, जिसमें क्लास थर्ड और क्लास फोर्थ और क्लास फाइव को पढ़ाया जाएगा। इसमें ये तीन वर्ष का होगा। दूसरा स्लॉट तीन वर्ष की शिक्षा का होगा, जिसमें 18 से 11 वर्ष के बालक पढ़ेंगे। ठीक है, तीन वर्ष क्या है, क्लास थर्ड, फोर और फिफ्थ को अलग कर दिया गया है। अब मिडिल एजुकेशन में एक स्लॉट बनाया गया है, ये भी तीन वर्ष की शिक्षा होगी, जिसमें ग्यारह साल से चौदह वर्ष के जो बालक हैं इसमें पढ़ेंगे। अब इसमें क्लास सिक्स, सेवन और एट तीनों क्लास को रखा गया है। ठीक है, पहला स्लॉट कौन सा है, प्री स्कूल टू सेकंड। दूसरा स्लॉट कौन सा है, थर्ड टू फाइव। तीसरा स्लॉट कौन सा है, सिक्स टू एट। अब अगला जो स्लॉट है, मैंने आपको बताया था कि टेन प्लस टू होता था, कि टेंथ बोर्ड है, ट्वेल्थ बोर्ड है, तो नाइन्थ टेंथ अलग था, इलेवेंथ ट्वेल्थ अलग था। अभी इसको एक ही कर दिया गया है, नाइन्थ टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ, इसको चार वर्ष का स्लॉट बना दिया गया है सरकार के द्वारा। इसमें चौदह से अट्ठारह वर्ष के बालक पढ़ेंगे, इसको सेकेंडरी स्टेज बोला गया है। अब इस सेकेंडरी स्टेज के लिए भी आपको टेट परीक्षा देनी होगी। आप टेट परीक्षा देंगे तभी इसमें भी आप टीचर बन पाएंगे, इसके बिना आप टीचर अब नहीं बन पाएंगे। ठीक है, तो कई सारे अवसर भी आपके लिए आएंगे, कई सारे टीचर्स के लिए कई सारे अवसर आएंगे। तो ये पूरा सिस्टम है दोस्तों, ये आपको याद होना चाहिए कि चार स्लॉट में शिक्षा को रखा गया है, फाउंडेशनल, प्रिपरेटरी, मिडिल और सेकेंडरी। इसके अलावा मैं आपको यहाँ पर कॉलेज का सिस्टम बता देता हूँ। कॉलेज में जब आप बीए, बीकॉम, बीएससी करते थे तो उसमें क्या होता था कि एक वर्ष का आपने जैसे बीकॉम में एडमिशन लिया, एक वर्ष आपने पढ़ाई की फिर छोड़ दिया, तो ना कोई सर्टिफिकेट मिलेगा ना कुछ, पूरा ड्रॉप ड्रॉप आउट हो जाता था। ठीक है, अभी क्या है, अगर आपने बीकॉम में एडमिशन लिया या फिर बीए में एडमिशन लिया, एक वर्ष पढ़ाई करके आपने छोड़ा तो आपको सर्टिफिकेट दिया जाएगा।
ठीक है, इसके अलावा अलावा आपने बीए को दो वर्ष पढ़कर छोड़ दिया तो आपको बीए का डिप्लोमा दिया जाएगा। अगर आपने बीए को पूरा तीन वर्ष पढ़ा तो इसके लिए आपको डिग्री दी जाएगी। ठीक है, तो ये डिग्री वाला जो ग्रेजुएशन वाला सिस्टम है तो इसमें भी कई सारे चेंजेस कर दिए गए हैं। इसके अलावा आगे जो इंपॉर्टेंट न्यूज निकल के आती रहेंगी मैं आपको बताता रहूंगा न्यू एजुकेशन पॉलिसी। आप नीचे कमेंट्स करके मुझे कई सारे जो क्वेश्चन है वो जरूर पूछेगा, सारे क्वेश्चंस को भी मैं किसी एक वीडियो में कवर कर दूंगा। तो दोस्तों ये इंपॉर्टेंट वीडियो थी न्यू एजुकेशन पॉलिसी से। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इसको लाइक करें, शेयर करें, पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।